Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र Delhi की तरफ से विषय हिंदी की कार्यपत्रक नंबर उनतीस, तिथि 26 अक्टूबर 2021 के लिए कक्षा छः की ये कार्यपत्रक है। यहाँ विद्यार्थी अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने कक्षा अध्यापक या अध्यापिका का नाम लिखेंगे। प्यारे बच्चों, प्रेमचंद द्वारा लिखी कहानी नादान दोस्त के पिछले भागों में हमने जाना कि कैसे केशव व श्यामा द्वारा चिड़िया के अंडों की देखभाल करने के बावजूद भी अंडे नीचे गिरकर फूट जाते हैं। आज हम कहानी के अंतिम भाग को पढ़ेंगे, तो चलिए। माँ ने केशव से पूछा, क्यों रे केशव, भीगी बिल्ली बना खड़ा रहे? मतलब भीगी बिल्ली मतलब डर कर खड़ा रहेगा अब। तो माँ कहती है, तू वहाँ पहुँचा कैसे? कहाँ की बात कर रही है कि उन अंडों के पास तू पहुँचा कैसे? अब श्यामा जो उसकी बहन थी वो क्या कहती है, चौकी पर स्टूल रख कर चढ़े अम्मा जी, कि उन्होंने इस चौकी पर क्या रख लिया था, स्टूल, और वह उस स्टूल पर चढ़कर जो है वो वहाँ पहुँचे थे। केशव कहता है, तू स्टूल थामे नहीं खड़ी थी कि मेरे पे सारा इल्ज़ाम लगा रही है, तो स्टूल तो तूने ही पकड़ रखा था। श्यामा कहती है, तुम्ही ने तो कहा था। तो श्यामा ने क्या बोला कि मुझे तो स्टूल पकड़ने के लिए तो तुमने ही तो कहा था। तो माँ ने कहा, माँ ने क्या कहा कि तू इतना बड़ा हुआ, तुझे अभी इतना भी नहीं मालूम कि छूने से चिड़ियों के अंडे गंदे हो जाते हैं। कि तू इतना बड़ा है और तुझे ये तक नहीं मालूम कि चिड़ियों के अंडे अगर छूते हैं तो वो गंदे हो जाते हैं। चिड़िया फिर उन्हें नहीं सेती, तो फिर चिड़िया उनकी देखभाल नहीं करती है, उनको सेती नहीं है। श्यामा ने डरते डरते पूछा, तो क्या चिड़िया ने अंडे गिरा दिए हैं अम्मा जी? तो श्यामा क्या पूछती है डर कर कि इसका मतलब जो चिड़िया है उसने अपने अंडे गिरा दिए। तो माँ कहती है, और क्या करती, केशव के सिर इसका पाप पड़ेगा। तो इसका पाप किसको लगेगा, केशव को। हाय हाय, तीन जाने ले ली दुष्ट ने। केशव रोनी सूरत बनाकर बोला, मैंने तो सिर्फ अंडों को गद्दी पर रख दिया था अम्मा जी। माँ को हंसी आ गई। तो कितने अंडे थे? तीन। तो इसलिए क्या कह रही है उसकी मम्मी कि तीन जाने ले ली दुष्ट केशव ने। तो केशव फिर रोनी इसी रोना आ गया केशव को ये सुनकर, और उसने ये बोला कि मैंने तो सिर्फ उनको गद्दी पर रखा था अम्मा जी। ये सुनकर माँ को हंसी आ गई। मगर केशव को कई दिनों तक अपनी गलती पर अफसोस होता रहा, लेकिन उसने इतनी बड़ी गलती कर रखी थी कि वो बहुत दिन तक अफसोस करता रहा इस बात का। अंडों की हिफाजत करने के जोग में उसने उनका सत्यानाश कर डाला, क्योंकि वो तो उनको नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता था। उल्टा उसने तो ये सोचा था कि गद्दी पर रख दूंगा तो अंडे जो हैं उनकी हिफाजत होती रहेगी, लेकिन इस चक्कर में उनका क्या हो गया, सत्यानाश हो गया। इसे याद कर वह कभी-कभी रो पड़ता था और यह सोच सोच कर उसको रोना भी आता था कई बार। दोनों चिड़िया वहाँ फिर न दिखाई दी। उसके बाद फिर वहाँ पे उन दोनों चिड़िया में से कोई भी चिड़िया कभी नहीं आई वापस।
अब गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए, ठीक है? पहला प्रश्न क्या है? भीगी बिल्ली बनना, ये एक मुहावरा है तो इस मुहावरे का अर्थ क्या है? तो भीगी बिल्ली बनना, इस मुहावरे का अर्थ होता है डर जाना तो क ऑप्शन सही होगा। दूसरा प्रश्न है, केशव ने अंडों को कहाँ रख दिया था? कहाँ पे रखा था उसने? गद्दी पर, है ना? तो इसलिए घ ऑप्शन सही होगा। तीसरा प्रश्न देखते हैं अब। तीसरा प्रश्न है, माँ के डांटने व समझाने का केशव पर क्या प्रभाव पड़ा? तो इसका उत्तर हम देखो कैसे लिखेंगे। इसका उत्तर रहेगा कि माँ के डांटने व समझाने पर केशव को कई दिनों तक अपनी गलती पर अफसोस होता रहा। अंडों की हिफाजत करने के जोग में उसने उनका सत्यानाश कर डाला। इसे याद कर वह कभी-कभी रो पड़ता था। तो ऐसा महसूस हुआ केशव को। इस तरीके से आप इसका उत्तर लिखेंगे। अब आगे देखते हैं, गतिविधि दी हुई है एक, तो ये सभी बच्चे अपने हिसाब से इसका उत्तर लिख सकते हैं। बाकी एक उत्तर मैंने भी लिखा है, तो अगर आपको वही लिखना है तो आप वो भी लिख सकते हैं कि अगर आप केशव के स्थान पर होते तो कैसा महसूस करते, इसको आपको लिखना है। तो इसका उत्तर हम जो है कैसे लिख सकते हैं, इसका उत्तर हम लिखेंगे कि अगर मैं केशव की जगह होती या होता तो मुझे भी अंडों को नुकसान पहुंचाने का अफसोस होता और मैं भविष्य में ऐसी गलती कभी नहीं दोहराती। तो ये उत्तर भी आप लिख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप अपनी तरफ से कोई उत्तर लिखना चाहते हैं तो वो भी आप लिख सकते हैं। और इसी के साथ साथ कोरोना से बचने के लिए नियमित रूप से अपने हाथों को साबुन और पानी से धोते रहना है। तो आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।